हेलो गाइस, तो आज के इस वीडियो में स्टूडेंट हम लोग aipmt 2021 का पेपर सॉल्व कर रहे हैं बायोलॉजी का। तो स्टूडेंट हम लोग नेक्स्ट वीडियो में बीस क्वेश्चन सॉल्व किए थे। चलिए इस वीडियो में देखते हैं कितना नंबर मैक्सिमम नंबर क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करने वाले हैं। तो जो भी स्टूडेंट NEET 2021 के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उन सभी स्टूडेंट के लिए मॉडल टेस्ट पेपर क्वेश्चन कराए जा रहे हैं, ऑब्जेक्टिव फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी। तो अभी बायोलॉजी चल रहा है, इसी मंथ के लास्ट में आपकी केमिस्ट्री और बायोलॉजी के फिजिक्स के सभी के कराए जाएंगे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। तो अभी आप बायोलॉजी का क्वेश्चन करिए। चलिए क्वेश्चन नंबर 121 से शुरू करते हैं। In which of the following haemocyanin pigment is found in. इसमें कह रहा है हीमोसाइनिन पिगमेंट किस में पाया जाता है, तो ये पाया जाएगा एनिलिडा, इकाइनोडर्मेटा, इंसेक्टा। तो लोअर किस में पाया जाएगा, 121 का ऑप्शन नंबर कौन सा है, लोअर इनवर्टिब्रेट मोलस्का में पाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट होगा, option number fourth lower Chordata में, जिसको जिसमें किस में पाया जाएगा, मोलस्का में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं 122, एनीमोफिली टाइप ऑफ पॉलिनेशन किसमें पाया जाएगा। तो एनीमो मीन्स क्या होगा, एनीमो पहले ये पता होना चाहिए कि एनीमो, एनीमो मीन्स एयर के थ्रू। तो एयर के थ्रू किसमें पाया जाता है, साल्विया दिया गया, साल्विया एक प्लांट होता है जिसमें इंसेक्ट के थ्रू होता है, कीट के थ्रू। और एक होता है बॉटल ब्रश होता है, और एक बैलिस्नेरिया होती है, बैलिस्नेरिया वाटर, ये वाटर के थ्रू होगा इसमें। और कोकोनट में क्या होता है, ये एयर के थ्रू होता है। तो ऑप्शन नंबर कौन का, direct anemophily type of pollination water के, ये एयर के द्वारा कोकोनट में होता है। ऑप्शन नंबर फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। Next question number, what is the eye of potato. Potato की जो आई होती है एक्सिलरी बड होती है। Option number first direct tick करिए आप लोग, बार बार क्वेश्चन पूछा जाता है। तो स्टूडेंट ये जितने क्वेश्चन कराए जा रहे हैं ये सभी एंट्रेंस एग्जाम मान लीजिए जहाँ पे बायो पूछा जाता है तो सभी जगह ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आप लोग जो भी स्टूडेंट NEET से रिलेटेड हैं वो तो उनके लिए इंपॉर्टेंट है, जो NEET की और कहीं एंट्रेंस एग्जाम देने वाले हैं तो उन सभी स्टूडेंट के लिए ये वीडियो, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। तो क्वेश्चन नंबर 124 देख लीजिए, due to discovery of which of the following in 1980 में the evolution was term as RNA. जब इतने ईस्वी में ये खोजा गया तो आरएनए वर्ड का टर्म क्या था, तो आरएनए में क्या होता है, mRNA, tRNA, RNA synthesis protein करती है, नहीं। ये थर्ड ऑप्शन आप लोग डायरेक्ट टिक करिए, RNA have enzymatic property. RNA में क्या होती है, एंजाइमेटिक प्रॉपर्टी होती है, ये कैटालिटिक का काम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 125 में देखिए, which pair is wrong, कह रहा है कौन सा पेयर इसमें सही नहीं है। तो सी थ्री कह रहा सी थ्री प्लांट कौन होते हैं, मेज होता है। तो इसमें देख लीजिए मेज जो होता है ये क्या होता है, सी फोर प्लांट होता है, तो यही गलत हो जाएगा। तो हम लोग ऑप्शन नंबर कौन सा, फर्स्ट ऑप्शन ही करेक्ट करेंगे। सी फोर प्लांट में जब पत्ती में क्या देखी जाती है, क्रेंज एनाटॉमी, ऐसे ऐसे पत्ती बनी हुई थी होती है, तो यही क्रेंज एनाटॉमी शो करती है।
और केल्विन साइकिल में फास्फोग्लिसरिक एसिड बनता है और हैच एंड स्लेक साइकिल में ऑक्जेलोएसिटिक एसिड बनता है, ये सी फोर में होता है। तो ये तो सभी सही है, बट ये फर्स्ट इनकरेक्ट है जो कि फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि मेज जो प्लांट होता है ये सी फोर प्लांट होता है, ना कि C three plant. Next question number one two six देख लीजिए, one hundred twenty six, who is breaks dormancy of potato tuber. कह रहा है पोटैटो ट्यूबर जो होती है उसकी डॉर्मेंसी को, सुसुप्ता अवस्था को कौन ब्रेक करता है, तोड़ता है। तो इसमें वन ट्वेंटी सिक्स का आक्जिन जहाँ पे है आप लोग लगाना है, आक्जिन गलत हो जाएगा, जिब्रेलिन लगाना है। आक्जिन ये है, जिब्रेलिन ये है, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट जिब्रेलिन क्या करता है, पोटैटो ट्यूबर की डॉर्मेंसी सुसुप्ता अवस्था को ब्रेक कर देता है, तोड़ देता है। Next question number one two seven, hormone responsible for senescence. Senescence के लिए कौन सी हार्मोन रिस्पॉन्सिबल होती है, तो प्लांट हार्मोन देखना है हम लोग का, आक्जिन देखना है कौन सी आक्जिन इसमें दी गई है। आक्जिन, आक्जिन तो आक्जिन ये दी गई है, आक्जिन सही नहीं होगा, एब्सिसिक एसिड सही होगा। ऑप्शन नंबर फर्स्ट है रिस्पॉन्सिबल होता है सिनेसेंस वही हार्मोन, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देख लीजिए, which of the following prevent the fall of fruit. अब ये कह रहा है कि कौन सा इसमें हार्मोन, प्लांट हार्मोन है जो प्रिवेंट करता है फ्रूट को गिरने से। मान लीजिए फ्रूट अभी पका नहीं और गिरने लगा, तो कौन सा हार्मोन उस पर हम छिड़काव कर देंगे कि प्लांट के उसी फल पे करेंगे और पौधों पे और पत्ती वत्ती पे मार देंगे, छिड़काव कर देंगे। नेप्थलीन एसिटिक एसिड किसका छिड़काव करेंगे, आक्जिन का। नेप्थलीन एसिटिक एसिड क्या होती है, ये एक आक्जिन होती है, तो आक्जिन का छिड़काव करते हैं। ये भी क्वेश्चन पूछा गया है, तो ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन कह रहा है loading of phloem is related to. जब फ्लोएम जो प्लांट होता है, प्लांट में क्या होते हैं, जाइलम होता है और फ्लोएम होता है, तो कह रहा है loading of phloem is related to किससे रिलेटेड होता है, तो फ्लोएम पे क्या लोड किया जाता है, तो ये देख लीजिए 129 का ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही सही हो जाएगा, increase of sugar in phloem, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन कह रहा है which pigment system inactivated in red drop. Red drop में कह रहा है कौन सा इसमें फोटो सिस्टम पिगमेंट सिस्टम होता है जो इनएक्टिवेटेड हो जाता है, तो वो फोटो सिस्टम सेकेंड होता है, तो ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट हो जाएगा। Next number question 131, which plant is L D P, long day plant कौन सा होता है, लॉन्ग डे प्लांट ये देख लीजिए 131 का स्पाइनच, स्पाइनच बेटा प्लांट लाओ प्लांटेगो इसमें दिया नहीं गया है, स्पाइनच होता है। हासीमोटो एक होती है, हासीमोटो नहीं हसीम एक प्लांट होती है वो, तो हसीम बेटा बे, ये ऑप्शन नंबर फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। स्पाइनच प्लांट एक होती है, तो ये लॉन्ग डे प्लांट होती है, तो ऑप्शन नंबर फोर्थ करेक्ट हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर 132 देख लीजिए, what is true for photolithotroph. Photolithotroph, photo means light, litho means चट्टान, और तो ये होता है क्या कह रहा है व्हाट is photolithotrophs के रिस्पेक्ट में हम लोग को देखना है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, कौन सा ऑप्शन इसमें से सही है। तो ये देख लीजिए ऑप्शन नंबर बी कह रहा है obtained energy from radiation and hydrogen from inorganic compound. तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। इसमें जो एनर्जी होती है कहाँ से, radiant and hydrogen from inorganic compound, तो ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन स्टूडेंट, हम लोग क्वेश्चन थोड़ा रिवीजन का रिवाइज टाइप कर रहे हैं, तो आप लोग इसमें ज़्यादा डिस्कस नहीं किया जा रहा है। एक और सीरीज चल रही है उसमें 2018 का पेपर करा रहे हैं, उसमें डिस्कस भी कर रहे हैं। तो ये अभी 10 मान लीजिए 2013 तक, तो ऐसे रिवाइज करा देंगे, फिर 13 के बाद जो 20 तक कराएंगे उसमें डिस्कस भी करेंगे। तो चलिए क्वेश्चन को हम लोग शुरू भी करते हैं। In which of the following plant sunken stomata are found. तो संकन स्टोमेटा किसमें पाया जा, पाया जाएगा, जिसमें वाटर लॉस कम करना रहता है, तो वो होता है 133 का कौन सा ऑप्शन, फर्स्ट ऑप्शन नीरियम एक प्लांट होता है जिसमें संकन स्टोमेटा पाया जाता है, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है what is the best pH of soil for cultivation of plant. कह रहा है सॉइल का पीएच जो होता है, बेस्ट पीएच क्या होना चाहिए हम लोग को प्लांट को, अ, कल्टीवेट करने के लिए, उगाने में। तो फ-, ऐसे याद कर लीजिए फाइव फाइव साढ़े पाँच से साढ़े छः, तो ऐसे याद कर लीजिए ऑप्शन नंबर साढ़े पाँच से साढ़े छः होता है, फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। Next number question, which fish, कौन सी फिश होती है जो सेलेक्टिवली फीड कर जाती है ऑन लार्वा ऑफ मॉस्किटो, तो गैम्बूसिया होती है। तो ये तो एकदम करेक्ट होना चाहिए। गैम्बूसिया का छिड़काव हम लोग कर देते हैं मछली में तो लार्वा ये खा जाती है, तो gambusia option number first correct हो जाएगा। Next question number, which one of, which one of the following is correct match. हम लोग को करेक्ट मैच करना है, तो फर्स्ट ऑप्शन रिसर्पाइन जो होता है ट्रैंकुलाइजर होता है, कोकीन, ओपिएटिक नारकोटिक, मॉर्फिन जो होती है हेलुसिनोजेनिक प्रॉपर्टी, भांग जो होता है ये एनाल्जेसिक होती है, नहीं एनाल्जेसिक नहीं होती है, भांग एना हेलुसिनोजेनिक प्रॉपर्टी रखती है, तो ये गलत हो जाएगा। तो इसमें 136 में ऑप्शन नंबर फर्स्ट देख लीजिए, इसमें हाई डोज लेने पर रिसर्पाइन या ट्रैंकुलाइजर का काम करने लगता है, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। ये क्या करता है, ये ब्लड प्रेशर को डाउन कर देता है, फॉल कर देता है, तो ऑप्शन नंबर करेक्ट हो जाएगा first. Next question, what is BOD, biochemical oxygen demand क्या होता है, इसको क्यों बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड इसलिए कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर 137 का ये देख लीजिए, बी ऑप्शन आप लोग देख लीजिए, ये इसका डेफिनेशन ही है। अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन यूटिलाइज, उसकी वो मात्रा जो ऑक्सीजन यूटिलाइज उपयोग की जाती है By micro organism for decomposition. जो सड़े गले जैसे पत्ती लीफ होते हैं उसको सड़े गले चीज़ों को डिकम्पोज करना, कौन डिकम्पोज करता है, ये भी क्वेश्चन पूछा गया था। तो वो होती है बैक्टीरिया होती है, बैक्टीरिया एंड फंजाई होती हैं, और ये क्या करती हैं, डिकम्पोज करती हैं सड़े गले चीज़ों को, और जो ऑक्सीजन उस समय यूज करती हैं उसी को तो बीओडी कहते हैं। तो इसलिए ऑप्शन नंबर सेकेंड करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देख लीजिए, in grasses 138, in grasses what happens in microspore mother cell for the formation of mature pollen grain. कह रहा माइक्रोस्पोर मदर सेल से जब फॉर्मेशन होता है पोलन ग्रेन का, टू एन से, टू एन से क्या बनता है, एन बनता है। तो कह रहा है इसमें कौन सा क्रिया सही है, कौन सा स्टेटमेंट। तो फर्स्ट ऑप्शन देख लीजिए, कह रहा है one meiotic and two mitotic गलत हो जाएगा, रेशियो सेम होना चाहिए, वन मियोटिक डिवीजन और वन माइटोटिक डिवीजन, तो एकदम सेम है। जो डिवीजन होता है one is to one ratio का सेम होता है, एक मियोटिक डिवीजन होगा एक माइटोटिक। तो ऑप्शन नंबर कौन सा आप सही करने वाले हैं, 138 का ऑप्शन नंबर आप बीस ऑप्शन देख लीजिए, ये करेक्ट हो जाएगा। Next number question, what is the intensity of sound in normal conversation. जो हम लोग ऐसे नॉर्मल बातचीत करते हैं तो उसका डेसिबल क्या होता है, तो हम लोग साउंड को किस में नापते हैं, डेसिमल में नापते हैं, ये भी पता होना चाहिए। और वो होता है थर्टी टू सिक्सटी डेसिबल हम नॉर्मल बात करते हैं, चिल्ला के नहीं, नॉर्मल बात करना थर्टी टू सिक्सटी डेसिबल, तो ऑप्शन नंबर सेकेंड करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन 140 देख लीजिए, एडवेंट ये कह रहा है adventitive embryony in citrus is due to. तो एडवेंटिटिव एम्ब्रियोनी सिट्रस में जो बनती है, सिट्रस मीन्स नींबू में, तो ये किसके कारण बनती है, तो वो न्यूसिलस के कारण बनती है। तो ऑप्शन नंबर ये फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। न्यूसिलस क्या करती है, भोजन प्रोवाइड, प्रोवाइड करती है, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। तो स्टूडेंट इस वीडियो में हम लोग ट्वेंटी क्वेश्चन डिस्कस कर लिए। चलिए हम लोग और देखते हैं कितनी क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। इसी वीडियो में मैक्सिमम क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, तो आप लोग लास्ट तक वीडियो प्लीज़ बने रहिए, देखते रहिए। चलिए स्टूडेंट हम लोग आगे डिस्कस करते हैं क्वेश्चन 141 स्टूडेंट देख लीजिए question L S D, L S D lysergic acid diethyl amide जो होता है ये क्या होता है, तो ये हेलोसिनोजेनिक प्रॉपर्टी रखता है, ये आपके थाट को, परसेप्शन को, माइंड के चेंज कर देता है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। Next number question, which set is similar, कह रहा है इसमें से कौन सा सेट है जो सिमिलर है, तो ऑप्शन नंबर कौन सा 142 का कौन सा ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा, देख लीजिए। फर्स्ट ऑप्शन कह रहा है कार्पस ल्यूटियम जो होता है ग्रेफियन फॉलिकल से रिलेटेड होता है, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। Next number question, salmonella is related to, तो साल्मोनेला टाइफी एक बैक्टीरिया होती है जो टाइफाइड काज करती है, इसलिए ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट आप लोग करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर स्टूडेंट ये कह रहा है difference in gram positive and gram negative bacteria due to, जो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया और ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया होते हैं उनको हम लोग डिफरेंस कैसे करेंगे कि ये ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया है ग्राम निगेटिव, तो उनकी सेल वॉल देखेंगे। जो ग्राम पॉजिटिव की सेल वॉल जो होती है, ये दोनों की सेल वॉल में तो लिपिड होते हैं, लेकिन ग्राम पॉजिटिव की सेल वॉल में डिफरेंस होता है। इनकी जो सेल वॉल होती है इसमें लिपिड कंटेंट जो होता है ये तो सबसे कम होता है। मान के चलिए कितना परसेंट होता है, तो दो परसेंट ओनली होता है। और ग्राम निगेटिव की अगर बात करेंगे बैक्टीरिया की, तो सेल वॉल में जानते हैं लिपिड जो होती है, लिपिड की मात्रा जो होती है ट्वेंटी परसेंट होती है। तो सेल वॉल का डिफरेंस होता है, सेल वॉल का डिफरेंस। और ग्राम पॉजिटिव की जो सेल वॉल होती है वो सिंगल लेयर की होती है, और ग्राम निगेटिव की जो बैक्टीरिया की सेल वॉल होती है वो डबल लेयर की होती है। तो सेल वॉल में डिफरेंस होता है, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। Next question number, what is sarcomere. तो सार्कोमियर ये मसल से वहाँ जहाँ पे कंट्रक्शन होता है वहाँ की बात कर रहा है। तो सार्कोमियर किसको कहते हैं, तो 145 का ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट हो जाएगा। ये सार्कोमियर क्या होता है, between two Z, between two Z line के बीच सार्कोमियर होता है। तो कौन सा ऑप्शन आप करेक्ट करने वाले हैं, part between two Z line. तो कौन सा ऑप्शन, ये देख लीजिए, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सार्कोमियर के रिस्पेक्ट में ये ऐसे होती है, दो जेड लाइन होती है, यहाँ सार्कोमियर होती है, फिर यहाँ जेड लाइन होती है, तो दो जेड लाइन के बीच सार्कोमियर होती है। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। Next number question, which statement is correct for muscles contraction. अब ये देख लीजिए क्वेश्चन आ गया मसल्स कंट्रक्शन के रिस्पेक्ट में हम लोग को देखना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो वन फोर सिक्स का ऑप्शन नंबर फर्स्ट देख लीजिए, लेंथ ऑफ एच जोन, जो एच जोन बनाया गया है उसमें, उसमें एच जोन जो होती है लेंथ डिक्रीज हो जाती है, तो ये तो एकदम सही है। Second, length of A band remains constant, तो जो ए बैंड होती है वो उसमें कोई बदलाव नहीं होता है, वो कांस्टेंट बनी रहती है, तो ये भी एकदम सही है। Length of I band become increase, ये गलत हो जाएगा, और length of Z zone become increase, ये भी गलत हो जाएगा। तो इसमें कौन सा ऑप्शन आप लोग सही करने वाले हैं, ये क्वेश्चन आप लोग देख लीजिएगा, इसकी कॉन्सेप्ट पढ़ लीजिए। ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो आपको एक ही ऑप्शन लगाने हैं, बट यहाँ पे दो ऑप्शन सही हैं, तो यहाँ पे वैसे दो सेकेंड ऑप्शन करेक्ट दोनों हैं, बट सेकेंड को आप करेक्ट कर सकते हैं। Next question number, characteristic character of human cornea. तो ह्यूमन कॉर्निया के रिस्पेक्ट में हम लोग का जो आँख में कॉर्निया होती है उसी के रिस्पेक्ट में देखना है कि कौन सा है। तो कॉर्निया क्या होती है, कॉर्निया आँख में एंटीरियर पार्ट होती है, एकदम सेम ऐसे ये मान लीजिए ये है, तो ये कॉर्निया यहाँ से आती है, ऐसे दो लेयर में ऐसे कॉर्निया ये एकदम सामने वाली होती है, और यहीं पे लेंस होता है। तो ये लेंस हो गया, लेंस ये सिलरी बॉडी से जुड़ी हुई होती है। तो इसी की बात कर रहा है। कॉर्निया क्या होती है, कॉर्निया ट्रांसपेरेंट होती है, एक तो, मतलब ट्रांसपेरेंट मीन्स अंदर से बाहर देख सकते हैं, ट्रांसपेरेंट होती है और इसमें नो ब्लड सप्लाई, कोई ब्लड का सप्लाई होता ही नहीं है। तो फोर सेवन का कौन सा ऑप्शन सी देख लीजिए, इसमें direct blood circulation is absent in cornea, तो ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट हो जाएगा, ब्लड सर्कुलेशन कॉर्निया में होता ही नहीं है। Next question 148, which of the most infectious disease, तो इसमें तो हेपेटाइटिस बी एकदम डायरेक्ट करेक्ट होगा, सबसे ज़्यादा इन्फेक्शियस डिजीज कौन होती है, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन कह रहा है interferon are synthesize in response to, ये कह रहा है जो इंटरफेरॉन सिंथेसाइज्ड, इंटरफेरॉन पहले क्या होता है, पहले तो ये पता होना चाहिए, जब वायरस जो होता है ये जिस सेल को इन्फेक्ट कर देती है, मान लीजिए ये सेल है और ये वायरस है, वायरस यहाँ पे आया, वायरस अब इसको इन्फेक्ट कर दिया इस सेल को, तो ये सेल क्या करती है, एक प्रोटीन सिक्रेट कर देती है, प्रोटीन सिक्रेट करती है और वही तो इंटरफेरेंस होती है, तो ये प्रोटीन सिक्रेट हो जाए और ये सेल के जो बगल बगल सेल होती हैं इन सेल को ये इंटरफेरॉन क्या करती है, प्रोटेक्ट करती है कि इस सेल से जो मतलब ये वायरस इन्फेक्ट किया ये भी सेल ना इन्फेक्ट हो जाए, तो इंटरफेरॉन, तो इसलिए कह रहा है interferon are synthesized in response to virus, तो ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट हो जाएगा। ये क्वेश्चन 150 कह रहा है कॉलीफ्लावर मोजेक वायरस कंटेन क्या होते हैं, ये कौन से होते हैं, डबल स्टैंडर्ड सिंगल स्टैंडर्ड क्या होते हैं, तो कॉलीफ्लावर जो मोजेक वायरस होते हैं डबल स्टैंडर्ड डीएनए होते हैं, तो ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट करेंगे, double standard DNA cauliflower mosaic virus होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक वीडियो इस पे बनेगी कि सिंगल स्टैंडर्ड कौन होते हैं, डबल स्टैंडर्ड और सिंगल स्टैंडर्ड, पूरी कंप्लीट ट्रिक के साथ बता देंगे और इसमें बनने ही वाली है, बना देंगे। Next question 151, reason of lung cancer, lung cancer का रीजन क्या है, सबसे अधिक लंग कैंसर कब होता है, जब आप कोल माइनिंग में वर्क करते हैं, जहाँ पे क्या किया जाता है, ग्राइंडिंग किया जाता है, किसका, पत्थर वत्थर का ग्राइंडिंग जहाँ पे होती है सबसे अधिक वहीं लंग कैंसर होता है, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन स्टूडेंट 152, एक सौ बावन number, when water moves through a semi permeable membrane then which of the following pressure develop. जब वाटर मूव करती है किसके थ्रू, सेमी परमेबल मेम्ब्रेन के थ्रू, तो उसमें कौन सा प्रेशर जनरेट होता है, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट है ऑस्मोटिक प्रेशर जनरेट होता है इसी की वजह से, तो ऑप्शन नंबर कौन सा फर्स्ट करेक्ट करेंगे। Next question number, proteinaceous pigment who is control the activities concern with light. कह रहा है फोटो इसमें प्रोटीनियस पिगमेंट होते हैं, कंट्रोल करता है कंसर्न विथ लाइट के, तो वो होती है फाइटोक्रोम, तो ऑप्शन नंबर 153 का फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। Next question number, glycolate induce opening of stomata. तो इसमें कह रहा है कि ग्लाइकोलेट एक चक्र होती है उसमें स्टोमेटा ओपनिंग करती है, तो ये हो जाएगा 154 का option number first low CO two concentration अगर होगा तो स्टोमेटा ओपनिंग हो जाती है, तो सी ओ टू का कंसंट्रेशन लो होना। Next question number, enzyme first use for nitrogen fixation. हम लोग को एंजाइम बताना, सबसे पहले एंजाइम कौन सा यूज हुआ था नाइट्रोजन फिक्सेशन में, तो वो एंजाइम था नाइट्रोजनेज, इसलिए ऑप्शन नंबर फर्स्ट हम लोग करेक्ट करेंगे nitrogenase. Next question number, maximum number of bases in plasmid discovered so far. तो कह रहा है जो प्लाज्मिड ये बैक्टीरिया प्लाज्मिड जो डिस्कवर्ड किया गया था वो उसमें मैक्सिमम नंबर बेस कितने थे, तो ये देखना था कौन सा ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। इसमें ऑप्शन नंबर 500 किलो बेस, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। Next question number, passive absorption of mineral depend upon. जो पैसिव एब्जॉर्प्शन होता है, पैसिव एब्जॉर्प्शन का मीन्स कोई एनर्जी इसमें नहीं लगती है मिनरल का, तो ये किस पे डिपेंड होता है, तो ये 57 का ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, टेम्परेचर पे डिपेंड होती है, तो फर्स्ट ऑप्शन ही करेक्ट हो जाएगा। Passive absorption mineral depend upon temperature पे। Half life period of C fourteen, C fourteen की हाफ लाइफ पूछा जाए, कभी भी पूछता है ऐसा क्वेश्चन, तो आप लोग कौन सा लगाएंगे, 5000 लगाएंगे, तो ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट हो जाएगा। Next question, which one correctly match, इसमें विटामिन दिया गया है और उसका रासायनिक नाम दिया गया है, केमिकल नेम, तो हम लोग को देखना है कौन सा सही हो जाएगा। तो विटामिन ई को ई डेक्सा, इर्गोकैल्सीफेरॉल, टोकोफेरॉल, तो डेक्सा, ये ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट हो जाएगा। 159 का विटामिन ई को टोकोफेरॉल कहते हैं, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इसमें देख लीजिए, नेक्स्ट क्वेश्चन ये थोड़ा इनकरेक्ट है तो इसको मूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में 161 most abundant organic compound on earth is, maths में पूछे जाने वाला क्वेश्चन बार बार रिपीटेड क्वेश्चन होता है, तो 161 का ऑप्शन नंबर सेलुलोज हो जाएगा। जो अर्थ पे सबसे अधिक अबाउंडेंट ऑर्गेनिक कंपाउंड होता है वो सेलुलोज होता है, तो ऑप्शन नंबर सेकेंड करेक्ट हो जाएगा। चलिए student next question next video में देखेंगे, क्योंकि वीडियो 20 मिनट का लगभग समथिंग में हो गया है, उससे ज़्यादा ही हो गया है, तो नेक्स्ट वीडियो में इसके आगे शुरू करेंगे और आपकी वीडियो में सोचेंगे कि वीडियो में लास्ट ख़त्म ही हो जाए, तो ये वीडियो नंबर इस पेपर का सेकंड नंबर है, तो आप लोग फर्स्ट वाला भी देख लीजिएगा। और स्टूडेंट नेक्स्ट वीडियो में फिर बेस्ट क्वेश्चन के साथ आएंगे। थैंक यू स्टूडेंट, धन्यवाद।